Welcome to PRATAP CLASSES. दोस्तों, PRATAP CLASSES के यूट्यूब चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। तो दोस्तों, अपना टॉपिक चल रहा था राजस्थान जिला दर्शन, और जिला दर्शन के अंतर्गत आज अपने पढ़ेंगे पाली ज़िले को। पाली ज़िले से जितने भी टॉप एमसीक्यू क्वेश्चन बनते हैं उनका आज हम डिस्कस करेंगे। तो पूरा वीडियो ध्यान से देखना, और जो भी विद्यार्थी इस चैनल पर नए हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास लगे बेल आइकन के घंटे को जरूर दबा लें, ताकि जो भी हमारा नया वीडियो अपलोड हो वो आप तक पहुंच जाए। वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करके ज़रूर बताना ये वीडियो आपको कैसा लगा। और जिस भी विद्यार्थी ने हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए। तो शुरू करते हैं आज की क्लास। आज का, आज की क्लास का देखिए पहला प्रश्न, जैन मंदिरों का तीर्थ किस जिले को कहा जाता है? जैन मंदिरों का तीर्थ किस जिले को कहा जाता है? तो जैन मंदिरों का तीर्थ पाली जिले को कहा जाता है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, पाली जिले की सीमा कितने जिलों के साथ लगती है? तो पाली जिले की सीमा आपको पता है आठ जिलों के साथ पाली जिले की सीमा लगती है। तो वो कौन-कौन से जिले हैं? वो आठ जिले हैं जालोर, सिरोही, उदयपुर, राजसमंद, अजमेर, नागौर, जोधपुर और बाड़मेर। ये आठ जिले हैं जो पाली जिले के साथ सीमा बनाते हैं और पाली एकमात्र राजस्थान का जिला है जो सर्वाधिक जिलों के साथ सीमा बनाता है। देखिए अगला प्रश्न, निम्न में से किस जिले की सीमा पाली के साथ नहीं लगती? निम्न में से किस जिले की सीमा पाली के साथ नहीं लगती? सिरोही, उदयपुर, राजसमंद या भीलवाड़ा। तो इनमें से जो भीलवाड़ा जिला है उसके साथ पाली जिले की सीमा नहीं लगती। इन तीनों जिलों के साथ पाली जिले की सीमा लगती है। देखिए अगला प्रश्न, निम्न में से किस जिले का अक्षांश बाड़मेर जिले के समान है? निम्न में से किस जिले का अक्षांश बाड़मेर जिले के समान है? यानी इनका जो मुख्यालय है बाड़मेर जिला और एक पाली जिला है, इन दोनों के जो मुख्यालय है वो एक ही अक्षांश पर स्थित है। तो इसका आंसर हो जाएगा पाली। पाली और बाड़मेर ऐसे दो जिले हैं जिनके जो मुख्यालय है वो एक ही अक्षांश पर स्थित है। देखिए अगला प्रश्न, पाली जिले का क्षेत्रफल कितना है? तो पाली जिले का कुल क्षेत्रफल कितना है? तो पाली जिले का क्षेत्रफल है बारह हज़ार तीन सौ सत्तासी वर्ग किलोमीटर। तेरह हज़ार चार सौ उन्नीस वर्ग किलोमीटर की बात करें तो यह उदयपुर जिले का कुल क्षेत्रफल है। और ग्यारह हज़ार एक सौ तिरालीस वर्ग किलोमीटर की बात करें तो यह जयपुर जिले का कुल क्षेत्रफल है। और दस हज़ार नौ सौ अठहत्तर वर्ग किलोमीटर की बात करें तो यह श्री गंगानगर जिले का कुल क्षेत्रफल है। देखिए अगला प्रश्न, देश का पहला इंटीग्रेटेड टेक्सटाइल कहाँ खोला गया था? देश का पहला टेक्सटाइल इंटीग्रेटेड टेक्सटाइल कहाँ खोला गया था? तो ये खोला गया था पाली के अंदर। देखिए अगला प्रश्न, राजस्थान में जैन धर्म का प्रथम स्वर्ण मंदिर पाली जिले के किस स्थान पर है? राजस्थान में जैन धर्म का प्रथम स्वर्ण मंदिर पाली जिले के किस स्थान पर है? तो पाली जिले के जो फालना स्थान है पाली जिले का, वहाँ पर जैन धर्म का प्रथम स्वर्ण मंदिर स्थित है। देखिए अगला प्रश्न, सर्वाधिक जिलों की सीमा बनाने वाला राजस्थान का कौन सा जिला है? सर्वाधिक जिलों की सीमा बनाने वाला राजस्थान का एकमात्र पाली जिला है जो सर्वाधिक आठ जिलों के साथ सीमा बनाता है। देखिए अगला प्रश्न, पाली जिला किस संभाग के अंतर्गत आता है? तो पाली जिला जोधपुर संभाग के अंतर्गत आता है। देखिए अगला प्रश्न, किस बांध को मारवाड़ का अमर सरोवर कहा जाता है? किस बांध को मारवाड़ का अमर सरोवर कहा जाता है? तो इनमें से जो जवाई बांध है उसे मारवाड़ का अमर सरोवर कहा जाता है। जवाई बांध की और बात करें तो यह पाली जिले के सुमेरपुर के निकट जवाई नदी पर बना हुआ है और जो पश्चिमी राजस्थान का सबसे बड़ा बांध है। इसके निर्माण की बात करें तो इसका निर्माण तेरह मई तेरह मई उन्नीस सौ छियालीस को, तेरह मई उन्नीस सौ छियालीस को जोधपुर के महाराजा उमेद सिंह द्वारा इंजीनियर एडगर की देखरेख में करवाया गया। इसके माध्यम से जोधपुर व पाली को प्रमुख रूप से पेयजल प्राप्त होता है। हेमावास बांध की बात करें तो यह बांडी नदी पर बना हुआ है जो कि लूणी की एक सहायक नदी है। बांकली बांध की बात करें तो यह सुकड़ी नदी पर बना हुआ बांध है। देखिए अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सा बांध पाली जिले में स्थित है? निम्न में से कौन सा बांध पाली जिले के अंदर स्थित है? तो इनमें से जवाई बांध यह भी पाली में है, बिठन बांध यह भी पाली में है, बांकली बांध यह भी पाली में है। तो इसका आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी। देखिए अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सा बांध पश्चिमी राजस्थान का सबसे बड़ा बांध है? निम्न में से कौन सा बांध है जो पश्चिमी राजस्थान का सबसे बड़ा बांध है? तो इनमें से जो जवाई बांध है वो पश्चिमी राजस्थान का सबसे बड़ा बांध है जो जवाई नदी के ऊपर बना हुआ है। देखिए अगला प्रश्न, पाली जिले का कौन सा स्थान मेहंदी हेतु प्रसिद्ध है? पाली जिले का कौन सा स्थान है जो मेहंदी हेतु प्रसिद्ध है? तो पाली जिले का जो सोजत स्थान है वो पाली मेहंदी के लिए प्रसिद्ध है। देखिए अगला प्रश्न, निम्न में से पाली जिले का शुभंकर कौन सा है? निम्न में से पाली जिले का शुभंकर कौन सा जीव है? तो इनमें से जो तेंदुआ है वो पाली जिले का शुभंकर है। मोर की बात करें तो यह भीलवाड़ा जिले का शुभंकर है। और गोडावन की बात करें तो यह जैसलमेर जिले का शुभंकर है। काला हिरण की बात करें तो यह चूरू जिले का शुभंकर है। देखिए अगला प्रश्न, लखोटिया पक्षी उद्यान का संबंध किस जिले से है? लखोटिया पक्षी उद्यान का संबंध किस जिले से है? तो लखोटिया पक्षी उद्यान का संबंध पाली जिले से है। देखिए अगला प्रश्न, पाली जिले का कौन सा स्थान पर्यावरण पार्क कहलाता है? पाली जिले का कौन सा स्थान पर्यावरण पार्क कहलाता है? तो इनमें से जो सोजत है वो पर्यावरण पार्क के नाम से जाना जाता है। देखिए अगला प्रश्न, सात रंग का संगमरमर पाली जिले के किस स्थान पर मिलता है? सात रंग का जो संगमरमर है वो पाली जिले के किस स्थान पर मिलता है? तो इनमें से जो खांदरी नामक स्थान है पाली जिले का, वहाँ पर सात रंग का संगमरमर पाया जाता है। देखिए अगला प्रश्न, राजस्थान की सबसे बड़ी व सर्वाधिक उत्पादन वाली मील कौन सी है? राजस्थान की सबसे बड़ी व सर्वाधिक उत्पादन करने वाली मील कौन सी है? तो इनमें से जो महाराजा उमेद सिंह मिल्स है वो सर्वाधिक उत्पादन करने वाली मिल्स है। महाराजा उमेद सिंह मिल्स की जो स्थापना है वो हुई थी 1942 के अंदर। 1942 के अंदर पाली जिले में इसकी स्थापना की गई। सरदूल टेक्सटाइल लिमिटेड की स्थापना की बात करें तो इसकी स्थापना 1946 के अंदर हुई थी। और दी कृष्णा इंडस्ट्रियल मिल्स की बात करें तो यह कोटा जिले के अंदर है। और दी कृष्णा मिल्स लिमिटेड की बात करें तो यह राजस्थान की प्रथम सूती मिल है जिसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ, सॉरी, अठारह सौ एटी नाइन को। देखिए अगला प्रश्न, महाराजा उमेद सिंह मिल्स लिमिटेड की स्थापना पाली जिले में कब की गई? महाराजा उमेद सिंह मिल्स लिमिटेड की स्थापना पाली जिले में कब की गई? तो आपको बताइए की गई 1942 के अंदर। देखिए अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सा सीमेंट का कारखाना पाली जिले के अंदर स्थित है? तो इनमें से कौन सा जो सीमेंट का कारखाना है वो पाली जिले के अंदर स्थित है? तो इनमें से जो डीएलएफ बिनानी सीमेंट का जो कारखाना है वो पाली जिले के अंदर स्थित है। इसकी और बात करें डीएलएफ बिनानी सीमेंट की तो इसकी स्थापना है वो हुई थी उन्नीस सौ छियानवे के अंदर हुई थी। और श्री सीमेंट जेके लक्ष्मी सीमेंट कारखाने की बात करें तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ बयासी के अंदर सिरोही में की गई। और श्री सीमेंट उद्योग की स्थापना की बात करें तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ पिचासी के अंदर ब्यावर अजमेर के अंदर की गई। और मंगलम सीमेंट का कारखाना की बात करें तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ बयासी के अंदर कोटा के अंदर की गई थी। देखिए अगला प्रश्न, Department of tourism ministry of India ने राजस्थान को नौ सर्किट में बांटा है, तो निम्न में से पाली जिला किस सर्किट के अंतर्गत आता है? तो पाली जिला इनमें से जो गोड़वाड़ सर्किट है उसके अंतर्गत आता है। देखिए अगला प्रश्न, गुलाब हलवे के लिए निम्न में से कौन सा जिला प्रसिद्ध है? गुलाब हलवे के लिए निम्न में से कौन सा जिला प्रसिद्ध है? इनमें से जो पाली जिला है वो गुलाब हलवे के लिए प्रसिद्ध है। बीकानेर की बात करें तो यह आपको पता है रसगुल्ले और भुजिया में प्रसिद्ध है। जयपुर की बात करें तो जयपुर का घेवर घेवर प्रसिद्ध है। जोधपुर की बात करें तो जोधपुर प्याज और मावे की कचौरी के लिए प्रसिद्ध है। देखिए अगला प्रश्न, पाली जिले का कौन सा स्थान जैन मंदिरों के लिए प्रसिद्ध है? पाली जिले का कौन सा स्थान जैन मंदिरों के लिए प्रसिद्ध है? तो इनमें से जो पाली जिले का रणकपुर है वो जैन मंदिरों के लिए प्रसिद्ध है। देखिए अगला प्रश्न, पाली जिले का कौन सा स्थान छाता उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? तो पाली जिले का जो फालना स्थान है वो छाता उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। देखिए अगला प्रश्न, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में मारवाड़ का प्रमुख विद्रोह स्थल कौन सा था? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में मारवाड़ का प्रमुख विद्रोह स्थल कौन सा था? तो वो था आहुआ। आहुआ मारवाड़ का प्रमुख विद्रोह स्थल था। देखिए अगला प्रश्न, राज्य का सर्वाधिक ग्रामीण लिंगानुपात किस जिले का है? राज्य का सर्वाधिक ग्रामीण लिंगानुपात किस जिले का है? तो वो है पाली जिले का। पाली जिला एकमात्र जिला है जिसका ग्रामीण लिंगानुपात सबसे ज़्यादा है, वो है हज़ार के ऊपर एकमात्र जिला है। देखिए अगला प्रश्न, पाली जिले की जिला वाहन पंजीयन संख्या कितनी है? तो पाली जिले की जिला वाहन पंजीयन संख्या है आर जे बाईस। आर जे बाईस पाली जिले की जिला वाहन पंजीयन संख्या है। आर जे इक्कीस की बात करें तो यह नागौर जिले की जिला वाहन पंजीयन संख्या है। आर जे तेईस की बात करें तो यह सीकर जिले की जिला वाहन पंजीयन संख्या है। और आर जे चौबीस की बात करें तो यह सिरोही जिले की जिला वाहन पंजीयन संख्या है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी माता अहुआ के ठाकुर कुशाल सिंह चंपावत की इष्ट देवी है? कौन सी माता अहुआ के ठाकुर जो कुशाल सिंह थे, चंपावत थे, उनकी इष्ट देवी है? तो इनमें से जो सुगाली माता है वो अहुआ के ठाकुर कुशाल सिंह चंपावत की इष्ट देवी है।
सुगाली माता की और बात करें तो इसे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की देवी भी कहते हैं। इनकी मूर्ति वर्तमान में पाली के, पाली ज़िले के वागड़ जो संग्रहालय है उसके अंदर रखी हुई है। विरात्रा माता की बात करें तो यह भोपों की कुल देवी है और इनका मंदिर चौहटन बाड़मेर के अंदर स्थित है। घेवर माता की बात करें तो इनका मंदिर राजसमंद झील की पाल पर स्थित है। बधाना माता की बात करें तो यह जो हाड़ा के चौहान है उनकी कुल देवी है और इनका संबंध कोटा जिले से है। देखिए अगला प्रश्न, आशापुरा माता का मंदिर कहाँ स्थित है? तो आशापुरा माता का मंदिर पाली जिले के नाडोल के अंदर स्थित है और आशापुरा माता का जो एक और मंदिर है वो पोकरण जैसलमेर के अंदर भी बना हुआ है। और आशापुरा माता की बात करें तो यह जो बिस्सा जाति है उनकी कुल देवी है। देखिए अगला प्रश्न, गिरी सुमेल का युद्ध कब हुआ था? गिरी सुमेल का युद्ध कब हुआ था? तो गिरी सुमेल का युद्ध हुआ था पंद्रह सौ चौवालीस ईस्वी को। गिरी सुमेल का युद्ध किन किन के बीच हुआ था? तो ये हुआ था मालदेव और शेर शाह सूरी के बीच हुआ था, जिसमें शेर शाह जीता था। और इसे जैतारण का युद्ध भी कहा जाता है क्योंकि यह जैतारण नामक स्थान पर लड़ा गया था। देखिए अगला प्रश्न, गिरी सुमेल का युद्ध पाली जिले के किस स्थान पर लड़ा गया? तो गिरी सुमेल का युद्ध पाली जिले के जैतारण नामक स्थान पर लड़ा गया था, जिस कारण इसे जैतारण का युद्ध भी कहा जाता है। देखिए अगला प्रश्न, मीराबाई का जन्म कहाँ हुआ था? तो मीराबाई का जन्म हुआ था, आप सभी को पता है, कुड़की के अंदर। देखिए अगला प्रश्न, सोजत दुर्ग किस नदी के मुहाने पर है? सोजत दुर्ग किस नदी के मुहाने पर है? तो सोजत दुर्ग सुकड़ी नदी के मुहाने पर बना हुआ है। सोजत दुर्ग की और बात करें तो यह सुकड़ी नदी के मुहाने पर बना नानी सीढ़ी नामक डूंगरी की पहाड़ी पर बना हुआ है। इसका जो निर्माण है वो लगभग 1560 ईस्वी में राव जोधा के पुत्र निम्बा द्वारा करवाया गया था। देखिए अगला प्रश्न, चौमुखा जैन मंदिर किस जैन तीर्थकर को समर्पित है? चौमुखा जैन मंदिर किस जैन तीर्थकर को समर्पित समर्पित है? तो इनमें से जो चौमुखा जैन मंदिर है वो श्री महावीर जी को समर्पित है, जो जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थकर थे। देखिए अगला प्रश्न, गेट ऑफ गोडवाड व मिनी मुंबई के नाम से किसे जाना जाता है? गेट ऑफ गोडवाड व मिनी मुंबई के नाम से किसे जाना जाता है? तो इनमें से जो फालना है उसे गेट ऑफ गोडवाड व मिनी मुंबई के नाम से भी जाना जाता है।
देखिए अगला प्रश्न, मुछाला महावीर जी मंदिर पाली जिले के किस स्थान पर है? यानी जो मूछ वाले महावीर जी मंदिर है वो पाली जिले के किस स्थान पर है? तो इनमें से जो घाणेराव है नामक स्थान है वहाँ पर मुछाला महावीर जी का मंदिर स्थित है। देखिए अगला प्रश्न, परशुराम महादेव मंदिर जिसे राजस्थान का अमरनाथ कहते हैं, परशुराम महादेव मंदिर जिसे राजस्थान का अमरनाथ कहते हैं जो पाली जिले के किस स्थान पर है? तो वो पाली जिले के सादड़ी नामक स्थान पर स्थित है जिसे राजस्थान का अमरनाथ कहा जाता है। देखिए अगला प्रश्न, राजस्थान में भूमिज शैली का सबसे पुराना मंदिर पाली जिले का कौन सा है? यानी राजस्थान में जो भूमिज शैली है उसका सबसे पुराना मंदिर पाली जिले के किस स्थान पर है? तो पुराना मंदिर पाली जिले का कौन सा है? तो पाली जिले का वो कौन सा मंदिर है जो भूमिज शैली पर बना हुआ है? तो पाली जिले का जो सेवाड़ी जैन मंदिर है वो भूमिज शैली पर बना हुआ सबसे पुराना मंदिर है। देखिए अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सी दरगाह है पाली जिले में है? निम्न में से कौन सी दरगाह है जो पाली जिले के अंदर स्थित है? तो इनमें से देखिए खुदा बख्श बाबा की दरगाह है, ये भी पाली जिले में है। पीर दुल्ले शाह की दरगाह है, ये भी पाली जिले में है। मस्ताना बाबा की दरगाह है, ये भी पाली जिले में है। तो इसका आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी, ये तीनों दरगाह है पाली जिले के अंदर स्थित है। देखिए अगला प्रश्न, ललूनिया व लल्लू शाही नामक सिक्कों का निर्माण पाली जिले के किस स्थान पर होता था? यानी इन सिक्कों का निर्माण पाली जिले का कौन सा स्थान है जहाँ पर इन सिक्कों का निर्माण होता था? तो पाली जिले का जो सोजत स्थान है वहाँ पर ललूनिया व लल्लू शाही नामक प्राचीन सिक्के जो चलते थे उनका निर्माण वहाँ होता था। देखिए अगला प्रश्न, गिरी सुमेल का युद्ध किन किन के मध्य हुआ था? तो गिरी सुमेल का युद्ध आपको पता है, गिरी सुमेल का युद्ध हुआ था शेर शाह सूरी और मालदेव के बीच हुआ था। देखिए अगला प्रश्न, पाली जिले का निम्न में से कौन सा एक प्राचीन नाम है? पाली जिले का निम्न में से कौन सा एक प्राचीन नाम है? पेपावती भी इसे कहा जाता था, पल्लिका भी इसे कहा जाता था और पेपलिस भी इसे पाली जिले को कहा जाता था। तो उपयुक्त सभी इसका आंसर हो जाएगा। देखिए अगला प्रश्न, पाली जिले के किस कस्बे में पीर मस्तान की दरगाह स्थित है? यानी पाली जिले के किस कस्बे के अंदर पीर मस्तान जी की दरगाह स्थित है? तो इनमें से जो सोजत नामक स्थान है वहाँ पर पीर मस्तान की दरगाह स्थित है। देखिए अगला प्रश्न, भूरिया बाबा किस जाति के लोक देवता है? तो भूरिया बाबा आपको पता है, भूरिया बाबा मीणा जाति के लोक देवता हैं। देखिए अगला प्रश्न, महाराणा कुंभा के समय मेवाड़ मारवाड़ की सीमा का निर्धारण हुआ था, जिसका मुख्य केंद्र किसे माना था? महाराणा कुंभा के समय मेवाड़ व मारवाड़ की सीमा का निर्धारण हुआ था, जिसका मुख्य केंद्र किसे माना था? तो ये माना था सोजत को इसका मुख्य केंद्र माना था। इसकी अगर हम और चर्चा करें तो मेवाड़ के जो महाराणा कुंभा थे और मारवाड़ के जो राव जोधा थे, उनके बीच चौदह सौ तिरपन, चौदह सौ तिरपन ईस्वी को आवल बावल की संधि हुई थी और इस संधि के तहत मेवाड़ व मारवाड़ की सीमा का निर्धारण किया गया था। और निर्धारण करने के बाद इसका एक मुख्य जो केंद्र बिंदु रखा वो क्या रखा था? सोजत रखा था। तो आवल बावल की संधि कब हुई थी? चौदह सौ तिरपन ईस्वी को। और किन किन के मध्य हुई थी? मेवाड़ के महाराणा कुंभा और मारवाड़ के राव जोधा के मध्य हुई थी। देखिए अगला प्रश्न, जैन संप्रदाय के पंच तीर्थ किस जिले में स्थित है? जैन संप्रदाय के पंच तीर्थ किस जिले के अंदर स्थित है? तो ये पाली जिले के अंदर स्थित है। देखिए अगला प्रश्न, मारवाड़ के किस शासक का राज्याभिषेक सोजत दुर्ग में हुआ था? मारवाड़ के किस शासक का जो राज्याभिषेक है वो सोजत दुर्ग में हुआ था? तो मारवाड़ के जो मालदेव थे, राव मालदेव थे, उनका जो राज्याभिषेक है वो सोजत दुर्ग जो कि पाली के अंदर है, वहाँ इनका राज्याभिषेक हुआ था। देखिए अगला प्रश्न, निम्न में से कौन, निम्न में से किसका संबंध पाली से नहीं है? निम्न में से किसका संबंध पाली जिले से नहीं है? बागड़ राजकीय संग्रहालय ये पाली के अंदर है। लोक कला मंडल ये पाली जिले के अंदर नहीं है। सत्याग्रह उद्यान आहुआ ये भी पाली में है। बाली दुर्ग बाली पाली के अंदर है। तो इसमें से जो लोक कला मंडल है वो पाली जिले के अंदर नहीं है, तो यह उदयपुर जिले के अंदर स्थित है। जो लोक कला मंडल है यह उदयपुर जिले के अंदर स्थित है। यह एक सांस्कृतिक आधारित कला का मंडल है, यहाँ पर सांस्कृतिक प्रोग्राम होते हैं। देखिए अगला प्रश्न, पाली शहर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? जो पाली शहर है वो किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो इनमें से जो जवाई नदी है, जवाई नदी के किनारे पाली शहर बसा हुआ है। देखिए अगला प्रश्न, पाली जिले के उपनामों में शामिल नहीं है। पाली जिले के उपनामों में शामिल नहीं है। तो देखिए पाली का पाली जिले को कहा जाता है, वाणिज्य नगरी पाली जिले को कहा जाता है, जैन मंदिरों का तीर्थ स्थल भी पाली को कहा जाता है, लेकिन औजारों की जो नगरी है वो पाली जिले को नहीं कहा जाता। औजारों की नगरी किसे कहा जाता है? तो औजारों की नगरी नागौर जिले को कहा जाता है। तो इसका आंसर सी नंबर रहेगा। बाकी इन तीनों में पाली जिले के उपनाम है और औजारों की नगरी पाली को नहीं कह जाते। तो औजारों की नगरी किसे कहा जाता है? औजारों की नगरी नागौर जिले को कहा जाता है। तो आज का ये अंतिम प्रश्न था। तो धन्यवाद दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा अगर अच्छा लगा तो इसे लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करके ज़रूर बताना ये वीडियो आपको कैसा लगा। तो धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत, जय राजस्थान।